साथियों नमस्कार, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के art and craft teacher bharti यानी ड्राइंग अध्यापकों की भर्ती के ग्रेस मार्क की Update के इस सेशन में आपका स्वागत है। तो प्यारे दोस्तों, DRAWING TEACHER BHARTI के साथियों के मन में ग्रेस को लेकर काफ़ी प्रश्न है कि क्या भर्ती में अभी तक ग्रेस मार्क मिले हैं, कितने प्रश्नों की ग्रेस मार्क्स HSSC द्वारा एक्सेप्ट किए गए हैं। साथियों, इन सब प्रश्नों को लेकर ही हम ये वीडियो लेकर आए हैं। इस सेशन में इन सब प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और हम आपके इन सभी प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करेंगे। तो साथियों, इसी में हम बताएंगे कि ग्रेस मार्क कब मिलते हैं, कैसे मिलते हैं, क्या तरीका होता है ग्रेस मार्क लेने का, क्या DRAWING TEACHER BHARTI में अब भी ग्रेस मार्क मिलने का उचित समय है। तो साथियों, इन सभी प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए सेशन को कंप्लीट देखना और कंप्लीट देखने के बाद यदि आपको सेशन अच्छा लगे तो सेशन को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सेशन को अधिक से अधिक शेयर करना, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि ये आपकी ज़रूरत नहीं, उन सभी साथियों की ज़रूरत है जो ड्राइंग अध्यापक परीक्षा के अंदर उत्तीर्ण हुए हैं, पास हुए हैं, इंटरव्यू फेस किया है या फेस करने जा रहे हैं। तो साथियों, उन सब लोगों तक ये पहुंचनी चाहिए, क्योंकि सभी इस असमंजस में हैं कि ग्रेस मार्क का मामला क्या है। क्योंकि बहुत सारे साथियों ने कमेंट करके हमारे को कहा था कि सर ग्रेस मार्क पर आप एक सेशन या वीडियो ज़रूर बनाइए, तो उसी को लेकर हम आज ये सेशन लेकर आए हैं। तो साथियों, आगे बात बढ़ाते हुए और बात जानने से पहले सबसे पहले हम ये बताते हैं कि वास्तव में ग्रेस होती क्या है। तो साथियों, ग्रेस मार्क तीन तरह से दिए जाते हैं, question of withdrawal, benefit to all और ग्रेस। तो तीनों में क्या फर्क है? क्वेश्चन ऑफ विड्रॉल है साथियों, मान लो आपका प्रश्न पत्र में 100 प्रश्न थे और उनके अंदर से 4 प्रश्न गलत थे, 4 प्रश्नों के जवाब सही नहीं थे, या जवाब जो थे वो एक से अधिक ठीक थे, या प्रश्न ही गलत लिखा हुआ था, मिसस्पेल्ड था, हिज्जे उसके सही नहीं थे, यानी वो प्रश्न त्रुटिपूर्ण था। तो साथियों, कई एक तो ये सिस्टम होता है कि उन, उन क्वेश्चनों को ही विड्रा कर लिया जाता है। मान लो 4 क्वेश्चन गलत थे तो चारों को विड्रा कर लिया तो आपके 96 क्वेश्चन आपके माने जाएंगे। और साथियों, अगर एक प्रश्न 2 नंबर का है तो 8 नंबर आपके उसमें से निकल जाएंगे, यानी अब आपका 200 नंबर की बजाय आपका साथियों एक सौ बानवे नंबर का पेपर माना जाएगा और उसी के आधार पर ही आपका रिजल्ट निकाला जाएगा और उसी को कंसीडर किया जाएगा। एक तो तरीका ये है। दूसरा है बेनिफिट टू ऑल।
साथियों, मान लो चार क्वेश्चन गलत थे तो चारों क्वेश्चनों के नंबर जो लोग उस पेपर के अंदर बैठे थे, उस पेपर को उन्होंने अटेम्प्ट किया था, पार्टिसिपेट किया था, उन्होंने हल किया, तो जितने पेपर में बैठे लोग उन सबको ही नंबर दे देना। तो जो आठ नंबर हैं चार क्वेश्चनों के, वो सबको दे दिए गए। वो एक तरीका होता है बेनिफिट टू ऑल। साथियों, लास्ट एंड थर्ड और जो आप पूछना चाहते हैं वो ग्रेस। तो ग्रेस क्या होती है साथियों? ग्रेस मान लो आपके चार क्वेश्चन गलत हैं और चार क्वेश्चनों में जिन लोगों ने उन चार क्वेश्चनों को हल करने का, अटेम्प्ट करने का प्रयास किया और उन्होंने वो गलत उनको अटेम्प्ट कर दिया, गलत उनका उत्तर दे दिया, तो साथियों जिन लोगों ने उनका गलत उत्तर दिया उनको ही उनके नंबर मिलेंगे। बाकी जो साथी थे जिन लोगों ने उन चार प्रश्नों को अटेम्प्ट ही नहीं किया, उनको सोल्व नहीं किया, तो साथियों उनको उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, ग्रेस नहीं मिलेगी। तो ये होता है ग्रेस का मामला, जिन्होंने अटेम्प्ट किया गलत प्रश्नों को और गलत उनका जवाब दे दिया, तो साथियों उनको मिलती है ग्रेस। मान लो कोई आपको उदाहरण के तौर पे बताते हैं, मान लो कि किसी क्वेश्चन पेपर का दसवां प्रश्न गलत है और उस दसवें प्रश्न को जितने लोगों ने अटेम्प्ट किया और उन्होंने गलत जवाब भी दे दिया, क्योंकि क्वेश्चन ही गलत है तो जवाब गलत मिलेगा, तो जितने लोगों ने दसवें क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया उन लोगों को ही उसका अंक मिलेगा। अगर किसी उम्मीदवार ने दसवां प्रश्न अटेम्प्ट ही नहीं किया तो उसको इसका फायदा नहीं मिलेगा। असल में यही ग्रेस होती है जो मेरिट को आगे पीछे लेके जाती है। तो साथियों बात हुई कि ग्रेस का क्या अब उचित समय है ड्राइंग टीचर भर्ती के लिए, क्या अभी ड्राइंग टीचर भर्ती में हम ग्रेस ले सकते हैं? तो साथियों हम ग्रेस का समय वैसे निकल चुका है, लेकिन अब भी ग्रेस मिल सकती है, रिजल्ट के बाद तक भी हो सकता है ग्रेस का। तो अब थोड़ा सा प्रोसेस इसका बदल जाएगा। मान लीजिए आपको ग्रेस लेनी है तो ग्रेस लेने का मकसद अब आरटीआई के माध्यम से ही होगा। साथियों ग्रेस लेने के लिए आपको पहले आरटीआई लगानी पड़ेगी। जितने भी प्रश्नों के उत्तर एक से अधिक लगते हैं या जिन प्रश्नों पर आपको संशय है, जो प्रश्न आपको ठीक नहीं लगते, उन प्रश्नों की आरटीआई लगाओ।
आरटीआई लगाने का तरीका मैं आपको बताता हूं कि आपको कैसे आरटीआई लगानी है। तो साथियों, आरटीआई लगाने का सबसे बेस्ट तरीका होता है जहां से आपने art and craft का डिप्लोमा किया है, चाहे आपने किसी यूनिवर्सिटी से किया हो, चाहे आपने किसी बोर्ड से किया हो, चाहे आपने आईटीआई से किया हो, यानी जहां से भी आपने डिप्लोमा किया है वो आपका प्लेटफॉर्म है और वहां पर उस इंस्टीट्यूट के एचओडी के एड्रेस पर आपको आरटीआई लगानी पड़ेगी इन प्रश्नों की। और साथियों, आरटीआई को लिखने के लिए हमें क्या करना है, जैसा आपका प्रश्न पत्र में आया था, जो प्रश्न आए थे उसको डिटो हूबहू ज्यों का त्यों आपने लिखना है। आपने टाइप करवाना है वो क्वेश्चन। मान लो जैसे प्रश्न नंबर दस कोई गलत है तो उस प्रश्न नंबर दस को जैसे हिंदी और इंग्लिश में आपके क्वेश्चन पेपर में HSSC ने आपसे पूछा, सेम आप उसी तरीके से उसको टाइप करवाएंगे। और उसको टाइप करवा के मान लीजिए दसवें क्वेश्चन के बाद फिर आपका अगला बारहवां प्रश्न भी गलत है जो पूछा गया है प्रश्न पत्र के अंदर, तो फिर आप उस बारहवें प्रश्न को भी सेम उसी प्रकार टाइप करवाएंगे। यानी जो दो प्रश्न, चार प्रश्न, पांच प्रश्न, जिस जिस पर आपको शक है वो सारे के सारे प्रश्न आप टाइप करवा लीजिए। टाइप करवाने के बाद आपने जहां से अपना डिप्लोमा किया है उसी संस्था के एचओडी के पास वो भेज दीजिए। और एक के पास नहीं, दूसरों के पास भी भेज सकते हैं, क्योंकि आरटीआई हम कहीं से भी मांग सकते हैं, चाहे वो आप किसी यूनिवर्सिटी से मांग लीजिए, चाहे आईटीआई के एचओडी से मांग लीजिए, आप कहीं भी भेज दीजिए और जहां से आपने डिप्लोमा किया है उनसे ज़रूर मांगिए। तो साथियों, वहां से आपके पास जवाब आएगा, सर्टिफाइड कॉपी आएगी। जो आपके पास सर्टिफाइड कॉपी आएगी वो आपका हथियार बन जाएगी। यदि आपको उसमें उसका जवाब जैसा आप सोचते थे ऐसा ही आया, यानी HSSC द्वारा दिए गए उत्तर एचओडी की तरफ से गलत साबित हुए, तो साथियों वो आपका हथियार बन गए और वो आपका ग्रेस मार्क का आधार बनेंगे और उन्हीं के आधार पर ग्रेस मिलेगी। फिर आप उन सबको ले जाकर के केस डाल देंगे, क्योंकि आपके पास सर्टिफाइड कॉपी है तो सर्टिफाइड कॉपी के आधार पर आपका केस बनेगा। और केस बनने के बाद भले ही आपका Result declared भी हो गया हो, तब भी रिवाइज Result भी हो सकता है। वैसे चांसेस कम होते हैं, लेकिन जब तक Result, अभी तो टाइम है क्योंकि Result आया नहीं है, बाईस तारीख को पेशी है, बाईस तारीख के बाद देखते हैं आगे क्या होगा। हो सकता है बाईस तारीख को निपटारा हो जाए केस का, तो बाईस तारीख के से अगली सुबह तेईस तारीख को Result भी घोषित हो जाए।
लंबा खींचे तो फिर आपकी आरटीआई आपके पास आ जाएंगी, सर्टिफाइड कॉपी आ जाएंगी, तब आप डाल सकते हैं। तो Result से पहले भी आपका काम हो सकता है। मान लीजिए जल्दी निपटारा हो जाए और Result आ जाए, तब भी आप उसकी कोशिश कीजिए। यदि आप उसकी कोशिश करते हैं तो आपको बेनिफिट मिल सकता है, क्योंकि आपने जब क्वेश्चन ठीक किए हैं और उन्होंने गलत पूछे थे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, मिल सकता है, रिवाइज Result जारी हो सकता है। और साथियों, अगले सेशन में हम उन प्रश्नों पर भी चर्चा कर लेंगे कि कौन-कौन से प्रश्न गलत तरीके से पूछे गए जिनके ऊपर आपको ग्रेस मार्क मिल सकते हैं। और अगले सेशन को तो तब लेकर आएंगे जब आपको ये सेशन अच्छा लगेगा। साथियों, अगर ये सेशन आपको अच्छा लग रहा है, इसमें आपको कुछ जानकारी हासिल हुई है, ग्रेस मार्क को लेकर जो आपके प्रश्न थे मन में वो मिल रहे हैं आपके जवाब उनको आपके प्रश्नों के, तो साथियों अगले सेशन को भी लेकर आएंगे। उसमें आप कमेंट करके बताना कि सर उन क्वेश्चनों को भी बताइए कि कौन-कौन से क्वेश्चन आप के हिसाब से ग्रेस मार्क के लिए उचित बनते हैं। वैसे तो आप सभी आ, इसी विषय से संबंधित हैं, आपको भी पता है, लेकिन हम भी ले आएंगे कि कौन-कौन से प्रश्नों पर ग्रेस मिल सकती है, तो उन प्रश्नों को भी लेकर आएंगे। लेकिन साथियों, अगर आपको ये जानकारी यहाँ तक जो हमने बताई है वो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना और कमेंट करके बताना कि हम अगले सेशन भी लेकर आएँ ग्रेस के ऊपर जो प्रश्नों वाला सेशन है, तो साथियों हम जरूर लेकर आएंगे। और साथियों, इस Update में आज इतना ही, जल्द ही हम अगली Update में मिलेंगे। और अगर कोई हमारे चैनल की तरफ से आपको मदद मिल रही है तो चैनल को समर्थन आपका मिलना चाहिए, लाइक इतने मिलने चाहिए। यदि आपको अच्छी लग रही हैं तो हमारा भी दिल खुश हो जाए और हम अगला सेशन लेकर आएँ जो और भी अच्छी जानकारियों से लबालब लेकर आएँ, ताकि आपको कुछ सहारा मिले इस भर्ती के लिए। आगामी जो भी आपकी जानकारी ज़रूरी है वो मिलती रहे। तो साथियों, आज की इस Update में दोबारा आपसे विदा लेने के लिए इतना ही। नमस्कार, वंदे मातरम। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट Update में। Thank you.